इस रविवार यानी दो दिन के बाद 22 मार्च को, 22 मार्च रविवार को सुबह 7 बजे से रात 9 बजे तक सभी देशवासियों को जनता कर्फ्यू का पालन करना है। इस जनता कर्फ्यू के दरमियान कोई भी नागरिक घरों से बाहर न निकले, न सड़क पे जाए।
नमस्कार दोस्तों, मैंने मेरे फेसबुक में ज्योतिष यात्रा ग्रुप में 27 जुलाई को ये लिखा था कि राहु मिथुन में आए, आया है और मिथुन राशि चूंकि श्वसन तंत्र की लंग्स की राशि है और वहां राहु आने से ये डेढ़ साल के अंदर श्वसन तंत्र के साथ कनेक्टेड रोग ज़्यादा अटैक करेंगे। और वो भी लिखा था कि 5 नवंबर को जब गुरु धनु राशि में आएगा और केतु के साथ ज्वाइन होगा तो गुरु निर्बल होने से दिसंबर के एंड तक जब ग्रहण होगा 25-26 दिसंबर के आसपास, तब सारे ग्रह जब राहु केतु की पकड़ में होंगे तब कोई नया वायरस अचानक डेवलप हो जाएगा और दिसंबर के एंड तक वो लोगों को संक्रमित करेगा और बहुत बड़ा हैवॉक, बहुत बड़ा भय जनवरी से चालू हो सकता है। और ये आगाही, ये प्रेडिक्शन मेरा इतना सही निकला है कि आज भी लोग वो प्रेडिक्शन पढ़ते हैं कि भाई आपने पहली बार ऐसा लिखा था कि सही मायने में कोई बड़ा वायरस दिसंबर के एंड में आ रहा है। अभी लोग दावा करते हैं कि भाई हमने भी कहा था, हमने भी कहा था, लेकिन यहाँ तो प्रमाण है कि आप पढ़ सकते हैं। अभी सवाल ये है कि ये वायरस कंट्रोल कब होगा? तो पहली बात तो ये है कि मैंने इसीलिए लिखा था कि 15 दिसंबर को सूर्य भी धनु राशि में आ रहा था और सूर्य धनु राशि में आने से क्या होता था, वो राहु केतु की पकड़ में आता था और सूर्य चूंकि पूरी दुनिया में, पूरे यूनिवर्स में एक प्राण तत्व, जो सूर्य के साथ कनेक्टेड है, तो ये जो एनर्जी है, जो प्राण तत्व है, वो सूर्य के साथ जुड़ा हुआ है। पूरा ऑक्सीजन दुनिया का सूर्य संभालता है। तो प्राण तत्व जो है, ऑक्सीजन के अंदर भी प्राण तत्व होता है। तो ये पूरा प्राण तत्व राहु केतु की पकड़ में जब भी सूर्य आता है तब कम मात्रा में हो जाता है, एकदम कम हो जाता है। तो उसी वक्त कोई भी नया वायरस या बैक्टीरिया एकदम दुनिया में डेवलप हो जाता है। तो ये बात हुई थी 15 दिसंबर के बाद। तो जब ग्रहण हुआ तो उसी वक्त ये वायरस एकदम चाइना में आया। और चाइना में क्यों आया? क्योंकि चाइना जो है पूर्व दिशा में है, तो ईस्ट जोन जो है वो पूरे धनु राशि में आता है। तो धनु राशि में ग्रहण हुआ तो ईस्ट दिशा में ये अटैक हुआ और धीरे धीरे दुनिया में फैलता गया। 24 जनवरी को 24 जनवरी को शनि मकर में आ गया। तो अभी क्या हुआ कि जो गुरु जो है वो जनरल हेल्थ का अधिपति है, लोगों की सुख शांति का अधिपति है, वो भी केतु और शनि के बीच में पाप कर्तरी योग में आ गया। तो ये केतु जो गुरु है वो फाइनेंस भी संभालता है, तो फाइनेंशियल इमरजेंसी, फाइनेंशियल कटौकटी, इकोनॉमिकल सब ये जो प्रॉब्लम हो रहे हैं आजकल, तो ये भी फाइनेंशियल क्राइसिस भी गुरु के ये निर्बलता से पैदा हुए हैं। लेकिन अभी बात हम करेंगे कोरोना की। तो अभी क्या हुआ है कि 22 मार्च को मंगल जब मकर में आएगा तो मंगल चूंकि ब्लड का अधिपति है, इम्यूनिटी सिस्टम का अधिपति है, तो मंगल जब उच्च का होता है तो इसके हिसाब से दुनिया में एक जागृति आएगी, एक स्टेमिना बढ़ेगा, इम्यूनिटी सिस्टम प्रबल होगी, लोगों का भय थोड़ा दूर होने लगेगा। कोई ना कोई संशोधन, कोई ना कोई अनुसंधान इस रोग को दबाने के लिए, इस वायरस को दूर करने के लिए कहीं ना कहीं उसका रिसर्च होगा। और जहां तक मेरा मानना है, मेरा इंट्यूशन जहां तक बोलता है, तब मैं इतना बोल सकता हूं कि सही इलाज कोरोना का इंडिया में ही होगा और इंडिया के साइंटिस्ट ही, इंडिया इंडिया का मेडिकल जो रिसर्च वर्क है वो ही कोई इसका उपाय ढूंढ निकालेगा। और ये उपाय करने के बाद पूरे दुनिया में इंडिया का नाम भी बहुत आगे आएगा कि इंडिया के साइंटिस्ट ने ये सब कर दिखाया। तो मेरे हिसाब से इंडिया अभी बहुत आगे बढ़ने वाला है। जहां तक मेडिकल रिसर्च की बात है, वहां भी।
तो ये एक हमारे लिए बहुत उम्मीद की बात है। कहने का मेरा मतलब ये है कि सूर्य धनु में आया, फिर मकर में आएगा तो शनि के साथ ज्वाइन जो ज्वाइन हुआ है। उसके बाद सूर्य कुंभ राशि में आया तो वो भी शनि की राशि में था तो वो भी कुछ कर नहीं पाया। अब सूर्य मकर मीन राशि में आ गया है। मीन राशि में आने से क्या होता है, वो राहु के स्क्वायर में आता है। तो जब तक वो राहु का स्क्वायर टूटे नहीं तब तक उसका कोई इलाज नहीं होगा। लेकिन राहु के स्क्वायर से वो टोटली 27-28 मार्च के आसपास वो टोटली राहु केतु के स्क्वायर से भी बाहर आ जाएगा। तो सही मायने में कोरोना वायरस का इलाज 28 मार्च के बाद मार्केट में आएगा। और 15 अप्रैल को क्या होता है, सूर्य उच्च राशि में 14 या 15 अप्रैल को सूर्य उच्च राशि में जाता है। सूर्य उच्च राशि में जाने की वजह से क्या होता है कि दुनिया में, यूनिवर्स में प्राण तत्व बढ़ जाता है और प्राण तत्व बढ़ जाने से उसकी कोई ना कोई इलाज, कोरोना वायरस का इलाज मार्केट में आ जाएगा, क्योंकि पूरा यूनिवर्स ये सब बातों से चलता है। तो सूर्य का प्राण तत्व जब बढ़ेगा, सूर्य जब प्रबल होगा, राहु केतु की ग्रिप में से फ्री हो जाएगा और उच्च का बन जाएगा, तब केतु के नक्षत्र में, क्योंकि राहु जो देता है केतु वो लेता है, राहु जो करता है वो केतु इसमें से बाहर निकालता है। केतु मोक्ष का, मुक्ति का कारक है। तो मेरे हिसाब से 15 अप्रैल से 28 अप्रैल तक का जो टाइम फ्रेम है वो इस वायरस को दबाने के लिए, कंट्रोल करने के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट टाइम फ्रेम है। 28 अप्रैल तक कोई ना कोई बढ़िया सा इलाज मार्केट में आ जाएगा और उसके बाद, मतलब 28 अप्रैल के बाद धीरे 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 ये केस कम होते जाएंगे। 18 जून के बाद मंगल जब मीन में आएगा, उसके बाद टोटली एक corona virus will be control, इसमें कोई शक नहीं, क्योंकि मंगल की दृष्टि राहु के ऊपर पड़ेगी, उसके बाद राहु दब जाएगा, वायरस भी दब जाएगा और धीरे धीरे दुनिया में एकदम धीरे धीरे माहौल पूरा एकदम क्लियर हो जाएगा। तो ये बात आप याद रखें कि कोरोना वायरस का इलाज पक्का है, घबराने की कोई बात है ही नहीं। सबसे ज़्यादा असर उसका नेगेटिव असर जो है वो कंट्रोल होता जाएगा 15 अप्रैल के बाद और पूरा कंट्रोल हो जाएगा दुनिया में से वो 18 जून के बाद। तो सेकंड हाफ जो है 2020 का, वो तो एकदम कोरोना वायरस से मुक्त है। और जो अभी पूरा माहौल दुनिया में बिगड़ा हुआ है, इटाली है, ईरान है, अमेरिका है, चाइना है, जहाँ कहीं भी है, तो वहाँ भी सब कंट्रोल होने, होना चालू हो जाएगा धीरे धीरे 28 मार्च के बाद और ख़ास करके 15 अप्रैल के बाद। तो ये तारीख, ये टाइम फ्रेम आप याद रखें और घबराने की कोई बात है नहीं। और इंडिया में तो बिल्कुल घबराने की बात है ही नहीं, क्योंकि भारत की आज़ादी की जो कुंडली है, वृषभ लग्न की जो है, अब उसमें क्या है कि थर्ड हाउस में जो सूर्य चंद्र शनि वगैरह है, उसके सामने जब मंगल आएगा, उच्च का बन जाएगा, तो भारत की जो है वो ताकत बढ़ेगी इसको कंट्रोल करने की। तो 22 मार्च के बाद भारत में भी स्थिति अच्छी बनती जाएगी और 15 अप्रैल से तो सवाल पैदा ही नहीं होता। भारत को डरने की कोई ज़रूरत नहीं, भारत में इतने दर्दी नहीं बढ़ेंगे। कोरोना वायरस का इतना इम्पैक्ट इंडिया के ऊपर नहीं है, ये बात भी मैं आपको बता रहा हूँ। हाँ, सावचेती के स्वरूप में या तो ये जो हमको स्टेप जो ले रही है गवर्नमेंट, बहुत अच्छा काम कर रही है, वो सावधानी बरतनी चाहिए और सब हो रहा है, लेकिन डरने की कोई बात नहीं है, न कोई ऐसा कोई बड़ा संक्रमण भारत के ऊपर होने वाला है। ये आपको बताने के लिए आज पहली बार यूट्यूब के ऊपर मैं आया हूँ और आप सबको मैं इतना बता सकता हूँ भगवान की कृपा से कि आप निश्चिंत रहें।